हेलो बारे तेंक यू फो डाउंडोड़िंग अवर नीव अप्लिकेशन स्मार्ट डेल्टा प्रिजेंट बाइ जैनमशायस तंसेल नहीं किये तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में रखी हुई लिंक से डाउंडोड कर सकते हो और हमारे प्रिविएस वीडियो को भी देख सकत वाले है PCR ratio तो PCR ratio के उपर जैसे ही क्लिक करोगे आप देख पहोगे कि जितनी भी F&O related script है उन सभी का PCR ratio उनने यहाँ पे दिया है तो पहले समझते है PCR ratio का मतलब क्या होता है PCR ratio it means put divided by call और इसमें दो तरह की PCR ratio होते है एक होता है open interest और दूसरा होता है volume अगर viewers को या तो users को इसके वाले और information चाहिए तो हमारी application में manage button है आप जैसी इसके उपर क्लिक करोंगे inform करेंगे एक menu है अब उसके क्लिक करते ही आपको PCR के related पूरी information यहाँ पे अवेल हमने कराई है इसके उपर क्लिक करते ही आपको PCR के जो calculations है वहाँ से पता चलते हैं अब हम बात करते हैं all these features के बारे में say for example आपको particular script का PCR ratio समझना है या जानना है आप search button पे क्लिक करके अपने required script say for example मुझे Nifty का PCR ratio देखना है so while typing on Nifty I can see Nifty का PCR ratio क्या है open interest PCR और volume PCR दोनों PCR मुझे यहाँ पे दीख रहे हैं एक और चीज में आपके साथ discuss करना चाहता हूं that is all all करके आप जो tag देख रहे है that is nothing but the expires GTP available expiry है वो सभी expiry आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर मान में मुझे कि जैसे यह index है मुझे near BT expiry देखनी है so I can click on 18 February so 18 February जो expiry है उसमें bank nifty nifty and fit nifty तीन options अवेलेबर हैं इन तीन हों का में open interest PCR और volume PCR देख सकता है same way अगर मैं monthly expiry मतलब 25 February 21 select करू so monthly expiry के हिसाब से सभी stocks और indices मुझे यहाँ पे दिख जाएंगे अब particular PCR ratio अगर आपको share करना है अपने social media या तो अपने किसी trader friend के साथ तो आप वापिस manage button पे click करके share करके जो button है उसके उपर click करते ही आप किसी भी social media पे इसको फैला सकते है दूसरी एक चीज आपके बाजू में एक horn button है horn button पे जैसे ही आप click करोगे तो हमने यहाँ पे चार category में PCR को divide किया हुआ है एक है bullish, bearish, neutral and all तो by default इस पे all पे click रहेगा अगर आपको लेखना है कि आज कितने PCR में bullishness है तो आप bullish पर जैसे ही क्लिक करोगे आप list देख पहोगे कि सभी bullish का list आपको मिल जाएगा bullish हमने हमारे जिस तरह का trading experience है उसके हिसाब से 60-70 के आसपास जो PCR होते है वह bullish zone है वहाँ से possibly market reverse हो सकता है और उपर की तरफ जा सकता है तो उसको हम bullish zone कहता है bearish zone का मतलब होता है PCR 1.6 के उपर जैसे PCR 1.6 के उपर जाता है हमने experience किया कि वहाँ से market reverse भी होता है तो उसके हिसाब से हमने दो तरह से bullish और bearish यहाँ पे आपको अवेल कराया है third option is neutral neutral का मतलब है आपका PCR इस range के अंदर है और all का मतलब है आपको सभी bullish bearish और neutral का एक line से आपको पता चलेगा symbol के उपर आप जो ascending descending order में भी आप देख सकते हो और PCR में भी आप ascending descending order देख सकते हो so thank you for watching our video thank you for downloading our application बन रहे है आमादे साथ और बन हो सके उतने से जादे से जादा इस application को आप share कीजिए